सातियों, भारत में हो रहे बदलावों में एक और खास बात है, हमने भारत में एक स्ट्रॉंग और रिजिलियन्ट, रिस्पॉंसिबल डेमोक्रिसी की पहचान बनाई है, उसको बिते आठ सालों में हमने लोगों के जीवन में सकारात्मक बदलाव का माध्यम बनाया है, भारत की डेमोक्रेटिक प्रोसेस से आज समात के वो लोग भी जुड रहे हैं, जो कभी गवरों के साथ ये अनुबों नहीं कर रहे थे, वो भी इसका हिस्सा है, हर बार, हर इलेक्शन में, रेकोर्ट टर्न आउट और उसमें भी यहां जो हमारी माताएं बहने हैं, उनको जड़ा खुशी होगी, आप अगर भारत के चुनाओं को डीटिल में देखते होंगे, तो आपको ध्यान आता होगा, कि पुरुसों से ज़्यादा महिलाएं वोट कर रही हैं, यह इस बात का प्रमाण है, कि भारत माएं डेमोक्रेसी, सामान्य से सामान्य नागरीकों के हकों के प्रति, कितनी सजग हैं, कितनी समर्पित हैं, और हर नागरीक को कितना सामर्थवान बनाती हैं, साथियों, मुल्ज सुविधाओं के साथ साथ, हम भारत के एस्पिरेशन को भी नई बुलंदी दे रहे हैं, नया आयाम दे रहे हैं, भारत में इंक्लूजिवनेस का, लीकेज प्रूप गवर्ननस का, यह एक ऐसी डिलिवरी वबस्ता, टेक्नोलोजी का भरपूर उप्योग करते हुए, एक ऐसे मेकनेजम को विस्तार किया जा रहा है, ताकि जो जिस चीज का हकदार है, वो बिना मुसीबतें, बिना कोई सिफार इसको, बिना कोई करप्शन किये, अपने हग को प्राप्त कर सकता है, और उसमें हम पूरी ताकत से जुटे हुए है। और टेक्निलोजी के इस उप्योग ने, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसपर की इस परंपरा ने, कोरोना के इस विकट कालखन में गत दो वर्ष में, भारत की और खास करके भारत के दूर सुदूर गाउं में रहने वाले, जंगलों में रहने वाले, हमारे नागरिकों के हकों की भावत बड़ी रक्षा की है, उनकी मदद की है। साथियों, भारत का बैंकिंग सिस्टिम, इन मुस्कित हालात में भी निरंतर चलता रहा। और उसका एक कारण भारत में जो डिजिटल रिवलुशन आया है, डिजिटल नेटवर्क की जो थाकत बनी है, उसका ये परनाम मिल रहा है। और आपको साथियों जान करके खुशी होगी, पूरी दुनिया में जो डिजिटल ट्रांजेक्शन होते हैं न, कैशलेश, यहाँ जपान में तो आप लोग टेक्नलोलोजी से भली बाती परिचित रहते हैं। लेकिन ये बात सुन करके आनंद होगा, अस्यर्य होगा और गर्व होगा। पूरे विश्व में, जितना भी डिजिटल ट्रांजेक्शन होता है, उसमें से 40 प्रतीशत अकेले भारत में होता है। कोरोना के शुरुवाती दिनों में, जब सब बन था, उस संकट के कालखन में भी भारत सरकार एक क्लिक बटन दबा करके, एक साथ करोडों भारतियों तक आसानी से उनके लिए जो मदद पहुचानी है, पहुचा पाते थे। और जिसके लिए मदद ताय थी, उसी को मिली, समय पर मिली, और इस संकट से जूजने का उसे सामर्थ भी मिला। भारत में आज सही माइने में पीपन लेट गवर्नेंस काम कर रही है। गवर्नेंस का यही मोडल डिलीवरी को एफिजेंट बना रहा है। यही डेमोक्रिसी पर निरंतर मजबूत होते विश्वात का सबसे बड़ा कारण है। अजनस का सबसे जए बना रहा है।